दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले अड़तालीस घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि अड़तालीस आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले अड़तालीस घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि अड़तालीस आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले अड़तालीस घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि अड़तालीस आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और ऐसे में अब ये लग रहा है कि लगभग पाँच या छः दिन के बाद ही ये लोग अपने परिजनों से अपने घरों पर मिल पाएंगे। हालांकि कुछ के परिजन जो हैं वो वहाँ पहुँचे हुए हैं, वहाँ उनको मिलने दिया जा रहा है। बातचीत लगातार टेलीफोनिक जरिए से भी हो रही थी सुरंग के भीतर भी, लेकिन घर आने में अभी इनको पाँच छः दिन लग सकते हैं। बीती शाम उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से सत्रह दिन बाद निकाले गए सभी इकतालीस मजदूरों का इस समय उत्तरकाशी में बनाए गए एक विशेष अस्पताल में मेडिकल चेकअप हो रहा है। जो रिपोर्ट्स वहां से आई हैं, जो मेडिकल बुलेटिन आया, उसके मुताबिक सभी लोग सामान्य हैं, स्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी उनको ऑब्जर्वेशन पे रखा गया। अगले 48 घंटे तक ऑब्जर्वेशन पे रहेंगे। इन्हीं में से एक मंडी के बल्क क्षेत्र के विशाल भी हैं जो फंसे हुए थे टनल में, उनको भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में। और इनको मेडिकल, जैसे मैंने आपको बताया कि 48 आवर तक अभी और इसी हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन पे रखा जाएगा। उसके बाद भी ये लगातार जो है डॉक्टरों की निगरानी में रहेंगे। और।